बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माइक्रोसॉफ्ट WORD के एक न्यू लेक्चर के साथ मैं हुसैन। स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम आपको स्वैप टेक्निक को यूज़ करते हुए WORD का जो सीक्वेंस है उसको चेंज करना सिखाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर मेरे पास सेकंड, फर्स्ट एंड थर्ड लिखा हुआ है। ये तीन वर्ड्स हैं और तमाम की तमाम रोज़ में मैंने यही वर्ड्स यहाँ पर ऐड किए हैं। अगर मैं ये चाहता हूँ कि थर्ड को मैं फर्स्ट की जगह पर लेके आऊँ, फर्स्ट को सेकंड की जगह पर और सेकंड वर्ड को मैं थर्ड की जगह पर लेके आऊँ, तो इन वर्ड्स का जो सीक्वेंस है अगर मैं सारी की सारी रोज़ में चेंज करना चाहूँ तो मुझे मैनुअली टाइप करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा मेरा। तो मैं एक फास्ट मेथड देखूंगा यहाँ पर कि उस मेथड को यूज़ करते हुए हम सारी की सारी जो हमारा डॉक्यूमेंट होता है उसमें हम वर्ड्स को स्वैप कर सकते हैं और उनका सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं। उसके लिए आपने क्या करना है, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एच की प्रेस करनी है। तो मैं यहाँ पर WORD डॉक्यूमेंट में जाके कीबोर्ड से कंट्रोल एच की प्रेस करता हूँ। यहाँ पर देखिए, आपने find WORD में क्या करना है, पेरेंथेसिस स्टार्ट करनी है, उसके बाद लेस देन का साइन लगाना है, उसके बाद जैसे आपके पास यहाँ पर WORD का सीक्वेंस है यहाँ पर ऐड करवा देना है। फॉर एग्जांपल ये देखिए, मेरे पास यहाँ पर लिखा हुआ है सेकंड, तो मैं यहाँ पर सेकंड लिखता हूँ, पेरेंथेसिस ग्रेटर देन का साइन लगाता हूँ, पेरेंथेसिस को क्लोज करता हूँ। अब आपने क्या करना है, यही काम दूसरे वर्ड्स के साथ भी करना है। मैं यहाँ पर लिखूंगा फर्स्ट, एक यहाँ पर आपने काम ये करना है, यहाँ पर एक स्पेस ऐड करवा लेनी है। तो पेरेंथेसिस को मैंने स्टार्ट किया, लेस देन का साइन लगाया, यहाँ पर फर्स्ट लिखा, उसके बाद ग्रेटर देन का साइन, फिर पेरेंथेसिस क्लोज, इसके बाद स्पेस, फिर हमने पेरेंथेसिस को स्टार्ट किया, लेस देन का साइन लगाया और लास्ट में हमारे पास है थर्ड। थर्ड को ऐड करवा के ग्रेटर देन का साइन, उसके बाद हमने पेरेंथेसिस को क्लोज कर दिया। अब मैं ये चाहता हूँ कि थर्ड फर्स्ट की जगह पर आ जाए, मतलब ये कि मेरे पास जो थर्ड वर्ड है वो नंबर टू पर आ जाए और जो नंबर टू पर वर्ड है वो थर्ड पर चला जाए और जो सेकंड है वो नंबर टू पर आ जाए। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर फॉरवर्ड स्लैश लगाऊंगा और सबसे पहले मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ फर्स्ट को। उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर टू टाइप कर दूंगा, या इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारे पास इस सीक्वेंस में से नंबर टू पर वर्ड है वो नंबर वन पर आ जाए, स्पेस। उसके बाद क्या हो, उसके बाद यहाँ पर मैं फॉरवर्ड स्लैश लगाता हूँ, जो नंबर थ्री पर वर्ड है वो यहाँ पर टाइप हो, फिर स्पेस मैंने दी, फिर फॉरवर्ड स्लैश दी, उसके बाद मैं वन दे देता हूँ। नंबर वन पर हमारे पास सेकंड वर्ड है वो लास्ट में आ जाएगा। तो स्पेसेस आपने एक एक ऐड कर देनी है इसमें। उसके बाद आपने क्या करना है, मोर पर क्लिक करना है। लास्ट में आपके पास एक ऑप्शन है यूज़ वाइल्ड कार्ड, आपने इस पर चेक लगाना है। चेक लगाने के बाद आपने क्या करना है जी, यहाँ पर replace ऑल पर क्लिक कर देना है। देखें जैसे ही मैं replace ऑल पर क्लिक करूँगा तो नंबर थर्ड पर जो वर्ड है वो सेकंड पर आ जाएगा, जो सेकंड वाला वर्ड है वो नंबर फर्स्ट पर आ जाएगा और नंबर फर्स्ट वाला जो वर्ड है वो लास्ट में चला जाएगा। मैंने replace ऑल किया, आप देखें यहाँ पर लिखा हुआ आ गया all done, we made eight replacement. तो देखें फर्स्ट थर्ड सेकंड, यहाँ पर तमाम की तमाम रोज़ में इस फास्ट मेथड को यूज़ करते हुए हमने वर्ड्स को स्वैप कर लिया है, उनका जो सीक्वेंस है उसको चेंज कर लिया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको WORD डॉक्यूमेंट में वर्ड्स को स्वैप करने का जो मेथड है उसकी समझ आई होगी। अगर आप इसी तरह की फास्ट एंड इजी टिप्स को सीखना चाहते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से रिलेटेड, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। I hope you like this video. Thanks for watching this video.